अगर आपको best ear purifier लेना है, then specification से ज़्यादा आपको practical use देखने चाहिए, और मैं आपको बताऊंगा best filter कैसे choose करते हैं, किसी भी अच्छे purifier में तीन टाइप के filter use होते हैं, pre filter, carbon filter, HEPA filter, सबसे ज़्यादा important HEPA filters होते हैं, HEPA filter में multiple variant हैं, HEPA 10, HEPA 11, HEPA 12, बढ़ आपको ये consider बिल्कुल भी नहीं करने, आपको consider करना है HEPA 13 and HEPA 14, इसके अलाबा, कोई और consider नहीं करना है, गलती से भी, तूसरी important चीज़ है, filter replacement cost, एक अच्छा filter, 5-6 महीने अराम से चल सकता है, वो आपकी uses पे भी depend करेगा, और 5-6 महीने के बाद आपको replace करना पड़ेगा, हमेशा ही आप official filter को consider करें, जो वही company बनाती है, third party filters को कम prefer करें, और मैंने आपको सारे filters में कौन से official filter आप use कर सकती हूँ, उनके बारे में भी explain करा है, तो सारी link आपको description हम लेंगी, अब आपको आपके room के लिए कितना बड़ा filter लेना चाहिए, medium room के लिए, up to 400 square feet will be suitable, living plus dining के लिए 400 to 800 square feet और पूरे house के लिए, above than 800 square feet, इन चीजों को ध्यान रिखना, ये सारी चीजों को consider करने के बाद, मैं आपको चार model recommend करूँगा, 8000 से लेके, 15,000 के budget में जिनको consider कर लेना, without any confusion, सारी link आपको description में मिलेंगी, आपको budget में filter चाहिए, budget आपका 8,000 है, बिलकुल भी नहीं सकते हैं, then Honeywell AirTouch V3, one of the best choice है आपके लिए, 465 square feet area कवर करता ही है, advanced filtration system है, इसमें H13, HEPA filter, carbon pre-filter आपको देखने को मिल जाता है, एक साल company life वोलती है filters की, पड़ आपको हमेशा ही 5-6 महीने में change करना पड़ेगा, इस इसको ध्यान रखना, child lock, indicator, auto sleep, turbo mode, multiple features आपको देखने को मिल जाते हैं, noise भी कम करता है, एक साल की product warranty है, 4 star rating, 2800 से जाधा ratings है, 8000 की budget में आराम से मिल जाएगा, और इस budget में ये बनफता best filter है, इसका major pro यही है, कि budget में आपको मिल जाता है, filter reset indicator आपको देखने को मिल जाता है, कि कब आपको filter change करना है, जो की practically बहुत useful है, otherwise आपको 1 UI meter जिससे आपको पता चलेगा, कि आपकी actually air purify हो भी रही है या नहीं हो रही है, आराम से आप install कर सकते हो, filters को भी आराम से change कर सकते हो, इसका major cone यही है, कि budget में आता है, तो थोड़ा सा जाधा noise produce करता है, इसके साथ आप Honeywell का B3 filter को यूज़ करना, B2 filter को मत यूज़ करना, क्य पहला है Sharp F40 EW, trust me, यह one of the best purifier है, 30 से 40 मटब है, आपका कितला भी बेकार रूम हो, उसकी AQI 50 के नीचे ला देगा, जोकी impressive है, और इस budget में, कोई और purifier, इतनी अच्छी purifying आपको नहीं करके दे सकता, जनरली, 320 square foot area है, जोकी तोड़ा चोटा है, HEPF14 filter, आपको मिल जाता है carbon refilter के साथ, company 2 साल की filter life claim करती है, बड़ मैं आपको suggest नहीं करूँगा, आप हमेशा AQI meter अपने साथ रखें, जिससे आप major कर सकते हैं, LED indicator, touch control, anti-operational sleep mode जैसे multiple features आपको देख रहा को मिल जाते हैं, 3 साल की comprehensive warranty है, 4.2 star rating है, 1800 से जाधा ratings है, 10,000 की budget में इसको definitely consider करना चाहिए, major pro यही है, कि इसकी faster air purification है, और कोई भी 10,000 की budget में इससे best purification नहीं दे सकता, यह मेरी guarantee है, इसका major कौन यह है, कि सबसे पहला इसमें यह नहीं पता चलता, कि आपको filter कब change करने हैं, और HEPA, H filters आपको इसमें use करने पड़ते हैं, sharp अपने filters को officially कभी बेशता है, कभी नहीं मिलत हमेशा आपको इसके filters नहीं देखने को बलेंगे, यही इसका major कौन है, इसलिए मैंने इसको नीचे recommend करा, otherwise one of the best filter है, जिसको आपने consider करना चाहिए, कुछ third parties इसके filter बेशती है, बट third parties filter को आपको consider नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो कितने लंबे time तक चलेंगे, उसकी कोई guarantee नहीं होती, बट फिर भी अगर आपके area में यही इसके filters available है, तर आप इस filter को definitely consider करना, otherwise इसी range में Xiaomi का smart air purification 4 light filter आपको देखना को बलता है, इसमें 462 square feet का जाधा area मिलता है, 3 layer filtration मिलता है, HEPA filter, carbon active filter और pre filter आपको साथ में देखना को बल जाते है, LED display मिल जाती है, child lock मिलता है, filter replacement reminder मिलता है, ठ्यार है, पिछले वाले में आपको नहीं पता चलता था कि कब आपको replacement करना है, शाब बाले में, पट इसमें आपको पता चलता है, तो यह बहुत अच्छी जीज़ है, application के तुरू, smart remote control मिल जाता है, auto night fabric mode मिल जाता है, low energy consumption मिल जाता है, एक साल की warranty 4.3 star rating है, 3300 स इसके easily valuable है, इनकी website पे और market में, तो definitely आप consider कर सकते हैं, इसका major कौन यही है, कि इसकी cleaning, sharp के comparison में थोड़ी सी कम है, अगर उसको rate करोगे तो it will be 19-20, अगर sharp की 20 है, तो इसकी 19 होगी, थोड़ा सा difference आपको देखना को मिलेगा, sharp is the best in the filtration, बट उसके filters नहीं मिलते हैं, यह बड तब best है, अब budget आपका 15,000 है, तो आपको best filter मिल सकता है, absolutely best and high quality, that is Cowway Air Mega AP 1019C, 355 square feet area कवर करता है, 3 layer filtration मिल जाता है, washable pre-filter आपको देखना को मिलता है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है, पाकी सब में pre-filter आपको भी खरीदना पन रहा था, अलग से, बट इसमें wash कर सकते हो carbon filter मिल जाता है, green true, HEPA filter मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है, इसमें smaller particle, like PM 2.5 की भी filter out कर सकता है, 4 stage speed control है, effortless filter removal मिल जाता है, filter cleaning indicator भी मिलता है, और filter replacement indicator भी मिलता है, ये बहुत important होता है, पहले भी मैं सब जा चुका हूँ, कब आपको filter replace करना है, वो पता होना बह important है, 7 साल की warranty है, 4.5 star rating, 8500 से जादा ratings है, 14,900 के budget में absolutely best choice है, बिलकुल भी confusion मत करना, सबसे pro यही है कि इसमें washable pre-filter बल जाता है, तो आपके बाद में रुपय थोड़ी से बच जाएंगे, 500-600, आप easily install कर सकते हो, इसमें आपको AQY indicator मिसेंगे, जिसे actually आपको नहीं पता चल आते हैं, इसका carbon filter आपको 1490 रुपेगा, और HEPA filter 2100 रुपेगा मिल जाएगा, link आपको description मिलेगी, differently consider करना है, अभी भी confusion है, 15,000 के budget में cowboy air mega को ही consider करना चाहिए, one of the best air purifier है, 10,000 के budget में overall Xiaomi smart air purifier 4 light best choice है, क्योंकि इसके filters हमेशा आपको available होंगे, और अगर आपके area में sharp के filters available है then sharp F40 EW से best filter आपको नहीं मिलेगा इस budget में, और 8,000 के budget में honey well air touch B3, one of the best choice है, और अभी भी कोई doubt है, please comment